तो हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का और एक नए और सांदार वीडियो में आज के वीडियो में बात करने ले हैं 2021 में आने वाली महिंद्रा स्कॉर्प्यों के बारे में महिंद्रा कंपनी है वो 2021 में काफी सारी गाड़ियों को लॉंच करने वाली है जिन में से सब्सक्राइब कर दो temos वीडियो को सबसेर और पहले आगए आजसे स्सेल वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं वाले में कुछ महिंज़सा अब पहली हूंगे कि ये एक महिंद्रा स्कॉर्प्यों का बेज विरेंड है जो इसमें आपको काफी सारे फीचर्स के बारे में पता जलता है जिसमें आपको काफी बड़ा सा बॉनेट मिलने वाला है इसके लावा जो इसकार की फ्रंट ग्रिल है वो आपको टोटली चेंज मिलने वाली है और जो हेड्लम्स दिये गए है वो आपको नॉर्मल वारी ही मिलने वाला है इसकार का फ्रंट बंपर है वो भी आपको टोटली चेंज मिलने वाला है जो इसमें विल है वो आपको आर सेवंटी इंच के स्टीम विल मिलने वाला है इसकार के रियर पॉफिल की बात करते हैं त को सार्फिस नहीं मिलने वाला है इसके लावा साइट प्रोफाइल में आप देख पा रहे होंगे कि जो सी पीलर है वो आपको काहवी लंबा देखने को मिल रपा रहा होगा वही अगर हम अंदर चलते हैं और बात करते हैं इसकार की इंटीर की तो इस मेज में आप देख पा रहे होंगे कि इसमें आपको महिंद्रा थार वाले ही एसी के सिस्टम मिलने वाले हैं इसके लवा नीचे आपको काव फोल्डर भी देखने को मिल पा रहे होंगे जो इसका स्टेरिंग है वो आपको पुरानी स्कॉर्प्यों के जैसा ही मिलने वाला है इसके लावा अगली म इमेज में देख पा रह을 होंगे कि उपर आपको संडूप भी इस कार में दिया जा सकता है क्योंकि इस इमेज में देख पा रहे होगे के उपर आपको जगह दी गई है जिसASON पर आपको दीया जा सकता है वही अगर हम सब्सक्राइब नियुस निकल के आई है कि इसमें आपको महिंद्रा थार वाले ही 2.2 लीटर डीजल एंटुन पॉइंट लीटर पेटल एंजिन मिलने वाला है जिसमें आपको मैन्योल टांस्मिशन और एम्टी टांस्मिशन दोनों के ऑप्शन दिये जाएंगे इसका लावा यह कार है वह आपको फ्रंट विल ड् की तो महिंद्रा है इस कार को 2021 के सेकंड क्वार्टर तक लॉंच कर सकती है तो यही कुछ इंफोमेशन थी महिंद्रा स्कॉर्पियो को लेकर तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स मिलते है अगली नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन वंदे मात्रम